Black rot.
ब्रेसिका फसलों का काला सड़न रोग। ब्लैक रॉट ब्रोकली, केल और अन्य ब्रेसिका फसलों की सबसे आम बीमारियों में से एक है। यह पत्तियों को प्रभावित करता है और अक्सर सिर सड़ने लगता है। इससे पैदावार गंभीर रूप से सीमित हो सकती है। पत्ता गोभी की कुछ किस्मों में कुछ हद तक सहनशीलता होती है, लेकिन अधिकांश भाग के लिए प्रतिरोधी किस्में वर्तमान में उपलब्ध नहीं हैं। ब्लैक रॉट एक जीवाणु रोग है जो पानी के माध्यम से फैलते हैं। इस बीमारी से निपटने के लिए पानी का प्रबंध करना महत्वपूर्ण है। कुछ विशेष लक्षण से काले सड़न रोग की पहचान की जाती है। प्रारंभ में लक्षण पत्ती के किनारे पर पीलेपन के रूप में शुरू होती है, जो विशिष्ट वी आकार के घावों में बदल जाते हैं। जैसे जैसे लक्षण बढ़ते हैं, पौधे में काले संवहनी ऊतक और सिर सड़न विकसित हो सकते हैं। पौधे परिपक्वता की किसी भी अवस्था में प्रभावित हो सकती है। काला सड़न बैक्टीरिया जैंथोमोनास कैपिटिस पीवी कैपिटिस के कारण होते हैं। यह बैक्टीरिया ब्रेसिका परिवार के किसी भी पौधे को संक्रमित कर सकता है, लेकिन ब्रोकली, पत्तागोभी, फूलगोभी और केले में सबसे अधिक हानिकारक होते हैं। काली सड़न अक्सर संक्रमित बीज के माध्यम से खेतों और बगीचों में प्रवेश करती है। एक बार उपस्थित होने पर काली सड़न अवशेषों में बनी रह सकती है। बैक्टीरिया पौधे में पत्तों के किनारे के छिद्रों के माध्यम से प्रवेश करते हैं, जिन्हें हाइड्राथोड्स कहा जाता है, जहां सुबह ओस जमा होता है। बैक्टीरिया संक्रमित बीज या ओलावृष्टि से हुए नुकसान, यांत्रिक चोट या कीड़ों के खाने से हुए घावों के माध्यम से भी पौधे में प्रवेश कर सकती है। कुछ अध्ययनों से पता चलता है कि पिस्सू, भृंग और अन्य कीड़े बैक्टीरिया को पौधे से पौधे तक पहुंचा सकते हैं। काला सड़न पानी से आसानी से फैलता है। काला सड़न उच्च आर्द्रता के साथ गर्म परिस्थितियों सतहत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर में सबसे तेजी से फैलता है। सांस्कृतिक नियंत्रण। काली सड़न की जांच करने वाली कंपनियों से बीज खरीदें। इसे अक्सर बीज कैटलॉग में सूचीबद्ध किया जाता है। बीज को केवल स्वस्थ पौधे से बचाएं। प्रत्येक पौधे के आधार पर ड्रिप सिंचाई, सोकर नली या सावधानी पूर्वक हाथ से पानी दें। सुबह पौधे की पत्तियों की ओस वाष्पित होने के बाद पानी दें। ब्रेसिका के पौधे उसी स्थान पर लगाने से पहले तीन साल बीत जाने दें। पौधे को पर्याप्त दूरी पर रखकर वायु प्रवाह बढ़ाएँ। ब्रोकली के लिए आदर्श दूरी 18 से 36 इंच की पंक्तियों में 10 से 18 इंच की दूरी पर लगाएँ। उसी स्थान पर ब्रेसिका की फ़सल लगाने से पहले तीन साल बीत जाने दें। कटाई के बाद अपने बगीचे में फ़सल अवशेष हटा दें। इसे खाद बनाया जा सकता है या वापस मिट्टी में मिलाया जा सकता है। ब्रेसिका परिवार के खरपतवारों जैसे चरवाहे का पर, काली सरसों और खेत की सरसों पर पूरा ध्यान दें। उन्हें अपने बगीचे से हटा दें ताकि वे काली सड़न के लिए मेजबान के पूर्व में कार्य न करें। बीज बोने के लिए उपयोग की जाने वाली ट्रे को हर साल साफ और स्वच्छ करें। यदि लक्षण कुछ पौधे तक ही सीमित है तो लक्षण दिखाई देते ही संक्रमित पौधे को हटा दें। केवल पत्तियों को ही नहीं बल्कि पूरे पौधे को हटाना सुनिश्चित करें।
यदि सभी पौधे प्रभावित हैं तो संक्रमित पत्तियों को हटा दें। यदि आप संक्रमित पत्तियों को छूते हैं तो स्वस्थ पौधे में काम करने से पहले अपने हाथ को अच्छी तरह से धो लें। यदि आप कटाई उपकरण का उपयोग करते हैं तो संक्रमित पौधों को छूने के बाद उन्हें धोएँ और साफ करें। गोभी में काली सड़न की शुरुआत बसंत ऋतु में दिखाई दे सकती है और अक्सर गर्मियों के अंत में व्यापक हो जाती है। यदि बीज संक्रमित है तो आपका प्रत्यारोपण ट्रे में प्रारंभिक लक्षण दिखाई दे सकती है। ये लक्षण पत्तियों पर पीले धब्बों की तरह दिखाई दे सकती है। क्षेत्र में बीमारी के प्रकट होते ही उसका प्रबंधन शुरू करने के लिए अवसर प्रारंभिक लक्षणों की निगरानी करें।
ब्लैक रॉट की लक्षण आने पर कुछ विशेष दवाइयों का स्प्रे करें। बायर की नेटियो या अदामा की कस्टूडिया, बीएसएफ की केबरो टॉप या ब्लू कॉपर, सिंजेंटा की एमी स्टार टॉप या धानुका की लस्टर और कोसाइड। इन फंगिसाइड का स्प्रे समय पर करने से ब्लैक रॉट की समस्या पर कंट्रोल किया जा सकता है। यदि आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे चैनल पर दी गई जानकारी आप तक सबसे।